और यह है Intellect Design Arena Intellect Design Arena जो predominantly banking and financial services को cater करती है बहुत इस टेडी quarter देखने मिला ग्रोथ जो बाहर से भी आते थे पर अभी जो growth drive कर रहा है वो इंडिया क्या business कर रहा है financial technology में बहुत मजबूत और डील pipeline बहुत दमदार है छेस्सो million dollar के उपर की deal pipeline है सिर्फ यह 30% की margin की guidance management दे रही है Intellect Design Arena में और revenue जो आई FY22 यानि यह साल के जो अनुमान है management द्वारा दिये गए वो है 14 से 16% Intellect Design Arena बहुत ही बहुतरीन डिजाइन रखेगा आपके portfolio का टार्गेट होगा 870 का इंदुस्ता नेरोनाटिक सिंटेट है यह इस टॉप में पिछले दिनों में जरूप देखने को गली लेकिन अगर इसके weekly monthly setup अनलाइज करें तो इस तरीके से आप यहां पर consolidation होते वे दिख रहा है दिखातावा दिखेगा तो 1389 के आसपास अभी स्टॉप ट्रेट कर रहा है 1389 से 1355 यह बायरेंज हम सजेस्ट करेंगे स्टॉप लॉस होगा इसको बाय करने के लिए करी 1310 के आसपास टार्गेट होगे 1500-1550 तक है अजया इसको यह करेंगे 1089 को बायरेंज होगे भी स्टॉप यह लॉक्स प्रभ बायरेंज होगे